Hi friend, I.D.Sir.Classes में आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, इस वीडियो में हम समास के बारे में पढ़ेंगे। देखिए, जितने भी प्रीवियस ईयर में पूछे गए हैं या आगे पूछे जाने की संभावना बन रही है उसको डिस्कस करेंगे। इस वीडियो देखने के बाद समास से संबंधित आपके पूरे कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएंगे। देखिए है कि समासिक पद को तोड़ना कहलाता है, तो समासिक पद को तोड़ना क्या कहलाता है? समास विग्रह। क्या कहलाता है? समास विग्रह। ठीक है, क्या कहलाता है? समास विग्रह, ना कि समास विच्छेद कहलाएगा। तो इसका कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा? सी वाला सही हो जाएगा। समास कितने होते हैं? समास के कितने भेद होते हैं? समास के छह भेद होते हैं। कितने होते हैं? छह होते हैं। नंबर एक आपको ध्यान रखना है अव्ययीभाव समास। क्या होता है? अव्ययीभाव समास। ठीक है, दूसरा आपको ध्यान रखना है तत्पुरुष। क्या होता है? तत्पुरुष समास होता है। तीसरा होता है आपका कर्मधारय। क्या होता है? कर्मधारय समास होता है। आपको चौथा ध्यान रखना है कि द्विगु समास होता है। और पांचवा आपको ध्यान रखना है द्वंद्व समास होता है। और छठवां ध्यान रखना है बहुव्रीहि समास होता है। क्या होता है? बहुव्रीहि समास होता है। अब देखिए, पहला अव्ययीभाव समास, दूसरा तत्पुरुष समास, तीसरा कर्मधारय, चौथा द्विगु समास होता है, पांचवा द्वंद्व होता है, छठवां बहुव्रीहि समास होता है। अब इनके बारे में भी डिटेल पढ़ेंगे। ठीक है, चलिए देखते हैं अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है, हर रोज में कौन सा समास? आपको बताना हर रोज में कौन सा समास है। तो हर रोज में कौन सा समास है? अव्ययीभाव समास है। कौन सा? अव्ययीभाव समास। अब देखिए, अव्ययीभाव समास के बारे में जान लीजिएगा। इसका जो पहला पद होता है, ठीक है, इसका जो पहला पद होता है, समास में दो पद होते हैं, एक पहला पद होता है, एक दूसरा, यानी जो इसको पहला पद बोलते हैं या इसको पूर्व पद बोलते हैं, या इसको पहला पद बोलेंगे या पूर्व पद बोलते हैं। ठीक है, और दूसरे वाले को दूसरा पद बोलते हैं और उत्तर पद बोलते हैं। क्या बोलते हैं? उत्तर पद। देखिए, अब आपको अव्ययीभाव समास से जो बनते हैं क्वेश्चन वो तो पूछा जाता है, इसके परिभाषा से भी क्वेश्चन पूछा जाता है, तो परिभाषा को भी ध्यान रखना है। ठीक है, तो पहला पद या पूर्व पद होगा और दूसरा क्या होगा? दूसरा पद होता है या उत्तर पद होता है। तो जो इसका पहला या पूर्व पद होता है ये अव्यय होता है। क्या होता है? ये अव्यय होता है। अव्यय होता है या यही क्या होता है? प्रधान होता है। ठीक है, यही क्या होता है? प्रधान होता है। ठीक है, तो इसका ये ध्यान रखना कि अव्ययीभाव समास का पहला पद या पूर्व पद क्या होते हैं? अव्यय होते हैं या प्रधान होते हैं। ठीक है, अब पहला पद देखिए, जैसे हर रोज में हर जो आ रहा है क्या होगा? अव्यय होगा। ठीक है, अव्यय ऐसे शब्द होते हैं जिनका लिंग वचन से कोई फर्क नहीं पड़ता है। ठीक है, तो क्या होते हैं? अव्यय होते हैं। तो इसका कौन सा हो जाएगा? ये वाला सही हो जाएगा। अब देखिए, इसके कुछ और एग्जाम्पल आपको ध्यान रखना है। जैसे आगे इधर देखिए हर रोज लिखा है। ठीक है, अगर प्रतिदिन आ जाए, क्या आ जाएगा? प्रतिदिन आ जाएगा। ठीक है, तो इसमें जो प्रति होगा वो क्या होगा? अव्यय होगा। इसी तरह आजन्म जो आ जाए, क्या आ जाएगा? आजन्म आ जाएगा। ठीक है, आजन्म आ जाएगा, तो जो आ होता है क्या होता है? अव्यय होता है। देखिए, हर रोज हो गया, प्रतिदिन हो गया, यथाशक्ति आ जाए। ठीक है, यथा क्या आ जाएगा? एक में लिखा रहता है यथाशक्ति, यथाशक्ति आ जाए, इसमें भी क्या होगा? अव्ययीभाव समास होगा। क्या होगा?
या अव्ययीभाव समास होगा, ठीक है, यथाशक्ति हो जाएगा, यथासंभव आ जाए, ठीक है, यथा क्या आ जाए, संभव आ जाए। तो इसको जरूर ध्यान रखिएगा, ये क्वेश्चन कई बार पूछे जाते हैं, जैसे हर रोज हो गया, प्रतिदिन हो गया, आजन्म हो गया, यथाशक्ति, यथासंभव। इसी तरह आपको ये भी ध्यान रखना, एक भरपेट होता है, ठीक है, भरपेट। ये सब किसके एग्जाम्पल होते हैं, उदाहरण होते हैं, अव्ययीभाव समास के होते हैं। अगला क्वेश्चन है आजीवन में कौन सा समास है। देखिए आजीवन में जो आ है क्या है, अव्यय शब्द है, इसको कहें कौन सा समास बोलेंगे, अव्ययीभाव समास बोलेंगे। कौन सा समास बोलते हैं इसको, अव्ययीभाव समास बोलते हैं। देखिए अगला है कि जिस समास में पूर्व पद अव्यय हो, ठीक है, वह किस प्रकार का समास कहलाता है। देखिए यूपीएसआई में पूछा है, तो जिस समास में पूर्व पद यानी पहला पद अव्यय हो उसको कौन कहते हैं, अव्ययीभाव समास कहते हैं। अभी देखिए सभी समास के बारे में क्वेश्चन आएगा, वहाँ उसके पूरे डिफिनेशन को समझा देंगे, ठीक है। जैसे जैसे क्वेश्चन आएगा इसके बारे में आप जान जाएंगे, बस आपको वीडियो को लास्ट तक जरूर, जरूर देखना है। अगला क्वेश्चन है कि भरपेट में कौन सा समास, अभी बताए हैं कि भरपेट में कौन सा समास होता है। देखिए भरपेट में जो भर है ये अव्यय है, इसलिए इसमें कौन सा समास होगा, अव्ययीभाव समास होगा। यथाशक्ति में कौन सा समास होगा, तो यथाशक्ति में कौन सा समास होगा, अव्ययीभाव समास होगा। अगला है भीष्म पितामह ने आजीवन शादी न करने का प्रण लिया था, रेखांकित शब्द का समास होगा। तो रेखांकित कौन है, आजीवन। अभी पहला ही क्वेश्चन देखें, आजीवन कौन सा समास था, अव्ययीभाव समास था। कौन सा था, अव्ययीभाव था। इसमें जो आ होता है, ठीक है, ये क्या होता है, अव्यय होता है, तो कौन सा हो जाएगा, अव्ययीभाव समास हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है यथाशक्ति में कौन सा समास है, तो बताएं हैं यथाशक्ति आए या यथा यथासंभव आए, ठीक है, इसमें कौन सा होता है, अव्ययीभाव समास होता है। अगला क्वेश्चन है रसोई घर में कौन सा समास है, ठीक है। अब देखिए यहाँ से चेंज हो जाएगा रसोई घर, रसोई घर का अब समास विग्रह करेंगे तो क्या हो जाएगा, रसोई के लिए घर, क्या हो जाएगा, रसोई के लिए घर। इसको ध्यान से समझिएगा, रसोई के लिए घर। तो देखिए इसमें के बीच में क्या आ रहा, के लिए आ रहा, क्या आ रहा है, के लिए। तो जहाँ पर भी विभक्तियों का लोप होता है, यानी जिसमें विभक्ति आती है वहाँ पर कौन सा समास होता है, तत्पुरुष होता है। कौन सा होता है वहाँ पे, तत्पुरुष होता है। देखिए हमने पढ़ा हुआ कर्ता ने कर्म को करण से संप्रदान के लिए, ठीक है, संप्रदान के लिए। तो संप्रदान के लिए ये क्या विभक्ति है, तो जहाँ पर विभक्ति आएगा वहाँ पर कौन सा समास होगा, तत्पुरुष समास हो जाएगा। रसोई घर का समास विग्रह करेंगे तो क्या होगा, रसोई के लिए घर, तो इसमें कौन सा समास हो जाएगा, तत्पुरुष समास हो जाएगा। कौन सा समास हो जाएगा, तत्पुरुष समास हो जाएगा। देखिए जैसे आप पढ़े हैं कि अव्ययी भाव में, अव्ययी भाव समास में इसमें पहला पद यानी पूर्व पद क्या होता है, प्रधान होता है। उसी तरह तत्पुरुष में होता है उत्तर पद प्रधान होता है। ध्यान रखिएगा, तत्पुरुष समास में क्या होता है, जो उत्तर पद होता है, ठीक है, जो उत्तर पद होता है ये क्या होता है, प्रधान होता है। उत्तर पद क्या होता है, प्रधान होता है। बस आपको ये ध्यान रखना है, इसमें उत्तर पद प्रधान होता है, अव्ययीभाव समास में पूर्व पद प्रधान होता है। और दूसरा चीज़ ये भी ध्यान रखना है कि तत्पुरुष समास की पहचान क्या होती है, जहाँ पर भी तत्पुरुष समास आते हैं उन्हीं के बीच में विभक्ति होती है, ठीक है। जैसे कर्ता ने कर्म को करण से संप्रदान के लिए, अपादान से अलग होने के लिए, इस प्रकार की जो विभक्ति होती है वो आता है वहाँ पे तत्पुरुष समास होता है। ठीक, अगला क्वेश्चन है कि समास विग्रह और उनके भेद की जानकारी दे रहे प्रस्तुत वाक्य में रिक्त स्थान की पूर्ति के लिए सही विकल्पों का चयन करिए। अब देशभक्ति का समास विग्रह और समास विग्रह के भेद है। अब देशभक्ति मतलब क्या होगा, देश के लिए भक्ति। क्या होगा, देश के लिए भक्ति। अब अभी बताएं कर्ता ने कर्म को करण से संप्रदान के लिए, तो के लिए किसके लिए होता है, संप्रदान के लिए। तो इसका कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा, डी वाला सही हो जाएगा। देशभक्ति मतलब देश के लिए भक्ति। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, समास के संदर्भ में इनमें कौन सा कथन गलत है। आपको बताना इसमें कौन सा क्वेश्चन, कौन सा कथन गलत है, सॉरी कौन सा कथन क्या है, गलत है, आपको गलत ढूंढना है। देखिए बहुव्रीहि समास में दोनों पद गौण होते हैं, ये भी अभी आएगा। बहुव्रीहि समास में दोनों पद क्या होते हैं, गौण होते हैं। इसमें तीसरा अर्थ निकलता है तो दोनों पद क्या होते हैं, गौण होते हैं, तीसरा पद प्रधान होता है। तो ये भी ध्यान रखना, ये भी आएगा कि जो बहुव्रीहि समास होते हैं इसमें दोनों पद क्या होते हैं, गौण होते हैं, इसमें तीसरा पद क्या होता है, प्रधान होता है। अव्ययी भाव में पूर्व पद की प्रधानता होती है और समास का पद अव्यय होता है। इसके बारे में अभी पढ़े, ये भी क्या होगा, सही होगा, ठीक है, ये भी सही है, ये वाला भी सही है। कह रहा तत्पुरुष समास में अंतिम पद गौण होता है। अभी बताए हैं कि चाहे अंतिम पद कहे, ठीक है, या कहे उत्तर पद कहे, अंतिम पद कहे चाहे उत्तर पद कहे, ये क्या होते हैं, प्रधान होते हैं। क्या होते हैं, प्रधान होते हैं। इसमें कह रहा गौण होते हैं, तो गौण इसमें पूर्व पद होता है, यानी पहला पद गौण होता है, यानी पूर्व पद गौण होता है। यही वाला क्या है, गलत है, ठीक है। तो इसका कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा, सी वाला सही हो जाएगा। इसमें आपको गलत ढूंढना था, यही गलत दिया है, ठीक है। तो आपको ध्यान रखना है जो तत्पुरुष समास होता है उसमें अंतिम पद क्या होते हैं, प्रधान होते हैं, पूर्व पद यानी पहला पद क्या होता है, गौण होता है। अगला क्वेश्चन है, प्रेम सागर शब्द में कौन सा समास है। पूछा है कि प्रेम सागर शब्द में कौन सा समास है, तो इसका समास विग्रह कर लीजिए, आपको समझ में आएगा। प्रेम सागर का क्या होगा, प्रेम का सागर। क्या होगा, प्रेम का सागर। क्या होगा, प्रेम का सागर। तो देखिए का आ गया तो क्या होगा, ये विभक्ति होता है। का क्या होता है, विभक्ति होता है, ठीक है। क्या होता है, विभक्ति होता है। तो जिसमें विभक्ति आता हो उसमें कौन सा समास होता है, तत्पुरुष समास होता है। तो कौन सा हो जाएगा इसका, बी वाला सही हो जाएगा।
अगला क्वेश्चन है, नीति निपुण शब्द में कौन से समास है? ठीक है, बताना है कि नीति निपुण शब्द में कौन सा समास है। तो पहले इसका क्या कर लीजिएगा, विग्रह कर लीजिएगा, समास विग्रह। तो क्या नीति में निपुण, क्या हो जाएगा? नीति में निपुण, नीति में क्या हो जाएगा? निपुण हो जाएगा। अब देखिए इसमें क्या आ गया, में आ गया, ठीक है, क्या आ गया, में आ गया। और ये क्या होता है, विभक्ति होता है। तो जहाँ विभक्ति की बात आता है वहाँ क्या होगा, तत्पुरुष समास हो जाएगा। ठीक है, आपको विभक्ति याद होना चाहिए। अगला क्वेश्चन है कि सत्याग्रह शब्द में कौन सा समास है? सत्याग्रह का समास विग्रह क्या होगा? सत्य के लिए आग्रह। ठीक है, सत्य के लिए क्या होगा? आग्रह होता है। तो के लिए आग्रह, सत्य के लिए आग्रह, तो के लिए क्या होता है? ये विभक्ति होता है। जहाँ विभक्ति की बात होगी वहाँ कौन सा समास होगा? तत्पुरुष समास हो जाएगा। देखिए देशभक्ति में समास, देखिए उत्तर प्रदेश कांस्टेबल 2018 में पूछा था कि देशभक्ति में समास है, तो देशभक्ति में क्या होगा? देश के लिए भक्ति, क्या होगा? देश के लिए भक्ति, क्या होगा? देश के लिए भक्ति। तो के लिए आ गया तो यानी विभक्ति है, तो इसमें कौन सा समास होगा? तत्पुरुष समास हो जाएगा। देखिए जिस समास में पूर्व पद विशेषण और उत्तर पद विशेष हो वह किस समास का, वो किस प्रकार का समास है? ठीक है, तो ये भी आपको ध्यान रखना है। देखिए अभी बताएं समास में दो पद होते हैं, एक पूर्व पद होता है, तो कह रहा पूर्व पद क्या हो, विशेषण हो, और जो उत्तर पद यानी दूसरा पद हो क्या हो, विशेष हो। तो विशेषण विशेष से जो बनता है वो कौन सा समास कहलाता है? कर्मधारय। तो आपको कर्मधारय समास का परिभाषा याद करना है कि कर्मधारय समास का पूर्व पद क्या होता है, विशेषण होता है, और उत्तर पद क्या होते हैं, विशेष होते हैं। तो ये किसका परिभाषा हो जाएगा? कर्मधारय का हो जाएगा। किसका हो जाएगा? एक कर्मधारय का हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है कि नीलकमल शब्द में कौन सा समास है? अब देखिए यहाँ पर नीलकमल दिया है, तो जो कमल है इसकी विशेषता बताया जा रहा है कैसा है, नीला है। ठीक है, कैसा है, नीला है। तो देखिए ये क्या हो जाएगा, कमल विशेष हो जाएगा। क्या हो जाएगा, ये विशेष हो जाएगा, और एक नीला क्या हो जाएगा, विशेषण हो जाएगा। क्या हो जाएगा, नीला विशेषण। यानी कमल की विशेषता क्या है, नीला है। तो जो देखिए किसी का जो विशेषता बताता है वो क्या होता है, विशेषण होता है। जिसकी विशेषता बताई जाती है वो विशेष होता है। यानी कमल की विशेषता बताई जा रही है वो क्या है, नीला है। यानी नीला क्या होगा, विशेषण होगा। कमल क्या होगा, विशेष होगा। तो यानी विशेषण विशेष से जो समास बनता है उसको कौन सा समास कहते हैं, द्विगु समास कहते हैं। इसको कौन सा समास कहते हैं, द्विगु समास कहते हैं। दोस्तों यदि विशेषण विशेष, विशेषण विशेष सर्वनाम से क्वेश्चन आप नहीं देखे हैं मेरे चैनल से तो उसको जरूर देख लीजिएगा। यहाँ आप पढ़ लेंगे तो विशेषण विशेष और सर्वनाम ये सब के कॉन्सेप्ट आपके क्लियर हो जाएंगे।
अगला क्वेश्चन है, मीनाक्षी में इनमें कौन सा समास? आपको बताना है कि मीनाक्षी में इनमें से कौन सा समास है। तो देखिए मीनाक्षी, अब देखिए मीन मतलब क्या होता है? मछली। देखिए यहाँ पर दो शब्द हैं, एक मीन है एक अच्छी। अच्छी मतलब अच्छी किसका पर्यायवाची होता है? आँख का, ठीक है। अच्छी किसका पर्यायवाची होता है? आँख का होता है, ध्यान रखिएगा। जो अच्छी है, देखिए मीनाक्षी मतलब मीन प्लस अच्छी, तो मीन मतलब क्या होता है? मछली होता है। मीन मतलब क्या होता है? मछली होता है। आँख मतलब अच्छी मतलब क्या होता है? आँख, यानी जिसकी आँख मछली के समान है, जिसकी आँख मछली की आँख के समान है, ऐसे भी कह सकते हैं जिसकी जो आँख है वो मछली की आँख के समान है, ठीक है। तो अब देखिए आँख की विशेषता क्या बता रहा है कि आँख की विशेषता क्या बताया जा रहा है कि वो मीन मछली की तरह है, ठीक है। तो विशेषण विशेष की बात जहाँ पे होता है वहाँ कौन सा होता है? सॉरी तत्पुरुष नहीं होता, वहाँ कर्मधारय होता है। क्या होता है वहाँ पे? कर्मधारय होता है। तो मीनाक्षी में कौन सा हो जाएगा? कर्मधारय समास हो जाएगा। भावना शब्द में समास है, आपको बताना सद्भावना शब्द में समास है। तो देखिए सद्भावना मतलब क्या होता है? सच्ची भावना। सद्भावना मतलब क्या होता है? सच्ची भावना, ठीक है। देखिए जो भावना है वो कैसी है? सच्ची है, यानी भावना की विशेषता क्या है? ये सच्ची, यानी क्या होगा? ये विशेषण होगा, ये विशेष होगा। तो जहाँ पर विशेषण विशेष की बात आता है वहाँ पर कौन सा समास होता है? कर्मधारय। जो भावना है वो क्या है? सच्ची है, ठीक है। भावना क्या है? सच्ची है, यानी भावना की विशेषता बता रहा है कि वो क्या है? सच्चा है। तो जहाँ पर विशेषण विशेष आता है वहाँ पे कौन सा होता है? कर्मधारय समास होता है। अगला है कि अठकोना में कौन सा समास, आपको बताना है कि अठकोना में कौन सा समास है। देखिए तो अठकोना में कौन सा समास हो जाएगा? इसमें द्विगु समास हो जाएगा। कौन सा हो जाएगा? द्विगु समास हो जाएगा। कौन सा हो जाएगा? द्विगु समास हो जाएगा। देखिए वह समास जिसमें पहला पद संख्यावाचक हो, वह वह समास जिसका पहला पद क्या हो? संख्यावाचक हो। क्या हो? संख्यावाचक हो, वो क्या कहलाता है? द्विगु समास कहलाता है। अब देखिए आठ कोना, ठीक है, कोना है लेकिन कैसा? आठ कोने है। इस कोना है कितना है इसमें? आठ कोने। तो जो आठ है वो क्या है? संख्यावाचक है। तो संख्यावाचक कौन सा समास होता है? द्विगु समास, यानी जिसका जो पहला पद होता है, ठीक है, जो पहला पद हो अगर वो संख्यावाचक हो तो क्या कहलाता है? द्विगु समास कहलाता है। क्या कहलाता है वो? द्विगु समास कहलाता है। अब देखिए अगला क्वेश्चन है कि त्रिभुवन शब्द में कौन सा समास है? त्रिभुवन में क्या आ रहा है? त्रि आ रहा है। त्रि मतलब क्या होता है? तीन, यानी संख्यावाचक हो जाएगा। तो यहाँ पे कौन सा समास हो जाएगा? द्विगु समास हो जाएगा। अगला है पंचामृत में इनमें कौन सा समास है? पंचामृत में देखिए पंच आ रहा, पंच मतलब पांच, तो जहाँ पर संख्यावाचक आएगा वहाँ पर क्या हो जाएगा? द्विगु समास हो जाएगा। क्या हो जाएगा वहाँ पे? द्विगु समास हो जाएगा। अगला है तिरंगा शब्द में कौन सा समास है? तिरंगा मतलब तीन रंग का, ठीक है, कितना? तीन, तिरंगा मतलब तीन रंग का। अब जो तीन आ रहा है वो क्या है? संख्यावाचक है। जब भी संख्यावाचक आता है वहाँ पे द्विगु समास होता है।
अगला है कि निम्नलिखित प्रश्न में चार विकल्पों में से दिए गए शब्द के सही समास वाला पहचानिए। आपको बताना सप्त सिंधु क्या होगा। देखिए उत्तर प्रदेश police constable 2019 में पूछा है। दोस्तों आपसे रिक्वेस्ट है, यदि आप चैनल पे न्यू हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। वीडियो आपको अच्छा लगेगा तो लाइक कमेंट करके फीडबैक जरूर दीजिएगा। दोस्तों वीडियो बनाने में बहुत मेहनत लगता है, इसलिए लाइक जरूर कर दीजिएगा। अगर आपको अच्छा लगेगा तो कमेंट भी कीजिएगा, लेकिन लाइक जरूर कर दीजिएगा, ठीक है। तो सप्त सिंधु का क्या समास विग्रह होगा, ठीक है। तो सप्त सिंधु मतलब क्या होता है, सात नदियों का समूह। क्या होता है, सात। देखिए सात सिंधु मतलब सिंधु नहीं होगा, तो सात नदियों के समूह को क्या बोलते हैं, सप्त सिंधु बोलते हैं। तो कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा इसका, डी वाला सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, जिस समास में दोनों पद प्रधान होते हैं तथा जिसमें समुच्चयबोधक अव्यय का लोप दिया जाता है उसे क्या कहते हैं। देखिए जिस समास में दोनों पद प्रधान होता है उसे क्या कहते हैं, द्वंद्व समास कहते हैं। क्या कहते हैं, द्वंद्व समास कहते हैं। ये भी ध्यान रखना है। तो ये तो परिभाषा हो जाएगा, जिस समास में दोनों पद क्या होंगे, प्रधान होंगे, क्या होगा, द्वंद्व समास होगा। ये भी ध्यान रखना है, इसमें दोनों पद के बीच, ठीक है, द्वंद्व होगा। द्वंद्व मतलब क्या होता है, एक दूसरे के विपरीत होंगे। जैसे अगर यहाँ पर माता आएगा तो इसमें क्या आएगा, इसके पिता आएगा। क्या आएगा, पिता आएगा। कह रहा है जिसमें समुच्चय बोधक अव्यय का लोप होता है। समुच्चय बोधक यानी इसमें बीच में योजक चिन्ह की बात कर रहा है, ठीक है। तो इसमें क्या होगा, द्वंद्व होगा। जैसे माता आएगा तो यहाँ पर पिता आएगा, भाई आएगा तो इसका द्वंद्व क्या हो जाएगा, बहन हो जाएगा। चोर आएगा तो क्या होगा, चोर का क्या होगा, सिपाही आ जाएगा। ठंडा आएगा तो गर्म आ जाएगा, ठीक है। इसी तरह इसमें शब्द आएंगे। देखिए जिस समास में पूर्व पद और उत्तर पद दोनों ही प्रधान होते हैं, जिसमें दोनों पद प्रधान होते हैं वो कौन सा होता है, द्वंद्व समास होता है। क्या कौन सा समास होता है, वो द्वंद्व समास होता है। अगर अगर ऐसे आए कि दोनों पद प्रधान नहीं हो, तीसरा पद प्रधान हो तो बहुव्रीहि समास होता है, ठीक है। वो क्या होता है, बहुव्रीहि समास होता है। जिसका दोनों पद प्रधान नहीं होते हैं वो बहुव्रीहि समास होता है, दोनों पद प्रधान होते हैं वो द्वंद्व समास होता है। द्विगु समास के बारे में भी पढ़े हैं कि इसका पहला पद क्या होता है, संख्यावाचक होता है। तत्पुरुष समास में आप ही आप पढ़े हैं कि इसका जो दूसरा पद होता है क्या होता है, प्रधान होता है। इसका दूसरा पद क्या होता है, प्रधान होता है। अव्ययीभाव में पहला पद सर क्या होता है, प्रधान होता है। अगला क्वेश्चन है कि रामकृष्ण किस शब्द शब्द में कौन सा समास है। देखिए रामकृष्ण में क्या है, द्वंद्व है, तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, द्वंद्व समास हो जाएगा। देखिए जहाँ पर भी योजक चिन्ह आए और यहाँ पर द्वंद्व जरूर हो, ठीक है। अब कई लोग ऐसे पढ़ते कि बीच में योजक चिन्ह आए तो वहाँ पे द्वंद्व समास हो जाएगा। जैसे देखिए अगर आपको धीरे धीरे आ जाए, ठीक है, क्या आ जाए, धीरे धीरे आ जाए। तो अब इसमें योजक चिन्ह है, लेकिन क्या इन दोनों शब्द में द्वंद्व है, यानी क्या इसमें देखिए इसके विपरीत आ रहा है, विपरीत मतलब इनमें द्वंद्व होना चाहिए, ठीक है, यानी इसमें विरोधाभास होना चाहिए। तो अब ये दोनों समान हो जाएंगे तो कहाँ विरोधाभास हो रहा है, तो अब इसमें धीरे धीरे आने मतलब यहाँ योजक चिन्ह दे दिया है तो इसमें द्वंद्व नहीं होगा। अब आपको कमेंट करके बताना है धीरे धीरे में कौन सा समास होगा। चलिए मैं ही बता देता हूँ, इसमें अव्ययीभाव समास होता है। कौन सा समास होता है धीरे धीरे में? अव्ययीभाव समास होता है। अगला है अन्न जल में शब्द में कौन सा समास है? देखिए अन्न जल एक दूसरे में दूसरे का विरोधाभास हो रहा है, यहाँ पर कौन सा हो जाएगा? द्वंद्व समास हो जाएगा। अगला है जिस समास में दोनों पदों के माध्यम में एक विशेष यानी तीसरे अर्थ का बोध होता है वह किस प्रकार का समास कहलाता है? अभी बताए हैं जिसमें दोनों पद प्रधान न हो के तीसरा पद प्रधान होता है, ठीक है, यानी तीसरे का अर्थ बोध होता है, यानी तीसरा अर्थ निकलता है, ठीक है, वहाँ पे कौन सा समास होता है? बहुव्रीहि समास होता है। कौन सा समास होता है यहाँ पर? बहुव्रीहि। ध्यान रखिएगा बहुव्रीहि समास का जो परिभाषा होता है इसमें क्या होता है, दोनों पद जो होते हैं यानी पूर्व पद और उत्तर पद दोनों प्रधान नहीं होते, इसका तीसरा पद होता है प्रधान होता है, ठीक है, यानी दोनों पद प्रधान नहीं होते हैं, ठीक है। कह निम्नलिखित प्रश्न में चार विकल्पों में से दिए गए शब्द के सही समास वाला विकल्प चुनिए। अब इसमें सही समास वाला विकल्प चुनना है। दोस्तों आपसे रिक्वेस्ट है, यदि आप चैनल पे न्यू हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा, लाइक तो जरूर कीजिएगा। दोस्तों आप कमेंट करके बताइए इसके बाद आप संधि का वीडियो चाह रहे हैं, ठीक है, या अलंकार का वीडियो चाह रहे हैं। आपको कमेंट करके बताना है कि संधि का वीडियो चाह रहे हैं या अलंकार चाह रहे हैं या हिंदी में कोई और टॉपिक का चाह रहे हैं, ठीक है, जैसे आपका पर्यायवाची हो गया या विलोम शब्द हो गया। तो देखिए इसमें था चार विकल्पों में से दिए गए शब्द के सही समास वाला विकल्प पहचानिए। तो इसमें सही समास वाला विकल्प क्या हो जाएगा? चक्र है धर्म जिसकी, चक्र है अधर्म जिसकी, चक्र धारण किया है जिसने, चक्र है घर में, तो घर वाला क्या हो जाएगा? गलत हो जाएगा। देखिए चक्र धारण किया है जिसने, चक्र है, चक्र है धर्म जिसने, धर्म नहीं होगा, न अधर्म होता है न धर्म होता है। चक्र धारण किया है जिसने, अर्थात चक्र धारण किसने किया है? चक्र धारण किसने किया है? विष्णु जी ने। किसने किया है? विष्णु जी ने। तो इसका देखिए चक्र धारण किया है अर्थात जिसने, क्या हो जाएगा? विष्णु, यानी इसमें देखिए तीसरा पद क्या हो रहा है? प्रधान हो रहा है। क्या हो रहा है? तीसरा पद प्रधान हो रहा है, इसलिए यहाँ पर कौन सा समास हो जाएगा? बहुव्रीहि समास हो जाएगा। कौन सा समास हो जाएगा यहाँ पर? बहुव्रीहि समास हो जाएगा, ठीक है। तो इसका कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा? इसका सी वाला सही हो जाएगा। देखिए इसके और एग्जाम्पल बनते जैसे दशानन आता है, ठीक है, दशानन आता है, दशानन आता है, ठीक है, आनंद मतलब क्या होता है? मुख, यानी जिसके दस मुख है अर्थात रावण, जिसके दस मुख है अर्थात रावण, अर्थात जब निकलेगा, ठीक है, यानी तीसरा पद जब भी प्रधान होगा उसमें कौन सा होगा? बहुव्रीहि समास होगा। देखिए जैसे अगला क्वेश्चन है कि निम्नलिखित प्रश्न में चार विकल्प दिए गए हैं, सब में सही समास वाला विकल्प चुनिए। जैसे देखिए दशानन आ गया, ये उत्तर प्रदेश कांस्टेबल 2019 में पूछा है। तो दशानन का क्या मतलब होता है? दस है आनंद जिसके, सौ है आनंद, जब दशानन लिखा है तो सौ कहाँ से आएगा? ठीक है, दस है आंगन जिसके, गलत हो जाएगा। दस है नान जिसके, ये भी क्या होगा? दस है आनंद जिसके, आनंद मतलब क्या होता है? मुख होता है, जिसके दस मुख है वो क्या होता है? दशानन होता है। ठीक है, तो क्या हो जाएगा इसका? ए वाला सही हो जाएगा। कौन सा हो जाएगा? ए वाला सही हो जाएगा। अगला है गिरिधर में कौन सा समास होगा? तो गिरिधर मतलब क्या होता है? गिर मतलब पर्वत होता है, धर मतलब धारण करने वाले। तो पर्वत को धारण करने वाले कौन थे? श्री कृष्ण थे। कौन थे? श्री कृष्ण भगवान थे। तो इसमें देखिए तीसरा पद, तीसरा अर्थ निकल रहा है श्री कृष्ण जी का निकल रहा है। गिरिधर मतलब देखिए गिरिधर मतलब होता है क्या? गिरी यानी पहाड़ को धारण करने वाला, अर्थात जब भी अर्थात आता है तो वहाँ पर कौन सा समास होता है? बहुव्रीहि होता है। यानी गिर मतलब क्या होता है? पर्वत होता है, पर्वत को धारण करने वाले अर्थात श्री कृष्ण जी, तो कौन सा हो जाएगा? इसमें बहुव्रीहि समास हो जाएगा। देखिए इसका ये लास्ट क्वेश्चन है कि मुरारी शब्द में कौन सा समास, आपको बताना है कि मुरारी शब्द में कौन सा समास होगा। तो मुरारी शब्द में कौन सा समास होगा, अब आपको तो पता चल गया, उसका इसका आंसर कमेंट करके आपको बताना है। दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।